Hello friends, Address in modes के topic को continue करते हुए, इस वीडियो में आज हों दिखिएंगे, Register mode क्या होता है और Register in direct mode क्या होता है तो चलिए स्टार्थ करते हैं, Register mode में क्या होता है, Instruction specifies a register in memory, whose content gives the operand value कहने का मतलब जो instruction में address field है, इसे भी instruction के दो पार्ट्स हो सकते हैं, address and the operation operation आपको कोई भी operation specify कर सकता है, addition, selection बगेरा, address field में क्या होगा, Register mode में यहाँ पर कोई आपको Register number गिवन होगा और उस register पर आपको corporate value में देगी, हमने बते हैं, limited number of registers को हम यूज करते हैं, let's say 16 registers को हम यूज कर रहे हैं यहाँ पर, तो 16 registers के लिए कितनी bits के requirement होगी है, 2 raise to the power of 4, because 2 raise to the power of 4 is equal to 16, means 4 bits हम use करेंगे registers को represent करने के लिए, like this, okay, आपको होगा क्या, यहाँ पर हमें कोई Register number गिवन होगा, आप उस particular register number को access करेंगे, और यहाँ पर जो भी data हमें मिलेगा, उससे हमें आपको गिवन है register number, आपका ओपरेंट आपको कहां मिलेगा, Register number पर, आपको गिवन होगा R1, अब हम क्या करेंगे, हम Register R1 को access करेंगे, और यहाँ पर जो भी data होगा, उससे as a operand मानुक के अपने operation में use करेंगे, अगर हम यहाँ पर बात करें, आपको गिवन होगा, जो instruction आपको गिवन है, इसमें जो address फिल्ड है, यहाँ पर क्या होगा, आपको कोई Register, number गिवन होगा, suppose यहाँ पर आपको R1 गिवन है, जैसे हम यहाँ 16 registers मानागा, similarly यहाँ हम 16 registers मानके चलते हैं, तो 16 registers कुछ इस तरीके से होगे, 0000, 00001, 0010, और इस तरीके से साथ ही अम्मान रहते हैं, यह हमारी memory है, memory में कहीं पर address हमें की बने है, 250, 51, 252, 253 and so on, this is the memory, and this is registers, तो इसमें होगा क्या, यहाँ पर जो भी हमें register number भी बन रहा है, आप उस particular register को access करेंगे, यहाँ पर जो भी हमें data मेरेगा, वो क्या होगा, वो memory में किसी location के बारे में बताएगा, जहाँ पर हमें actual operating value मिलेगे, suppose हमारे case में वो value क्या है, 252, अब हम क्या करेंगी, हम 252 location को access करेंगे, और यहाँ पर जो भी data में लेगे, suppose 500, तो इस data को हम ऐजा open value use कर लेंगे, ओके, एक्साम्पल से देखते हैं, LV, R1, indirect mode को represent करने के लिए हम brackets use करते हैं, यह example है आपका registered indirect mode का instruction क्या रहा है, Lord R1 with indirect mode, इसमें होगा क्या, सबसे पहले हमें क्या करने है, रजिस्टर R1 को access करना है, अब रजिस्टर R1 पे जो भी data हमें मिलेगा, वो क्या है, वो memory location है, हमें उस memory location को access करना है, और वहां पर जो भी data होगा, उसको accumulator में store करना है, इस तरीके से लिए instruction को execute करना है, अब अगर हम बात करें effective address की इस case में, इस case में हमारा effective address क्या होगा, 252, क्योंकि 252 को location है, जहां पर हमे operate value मिली है, और यहां पर operate value क्या है, 500, so this is the register indirect mode, अब अगर हम बात करें benefits की, तो benefits क्या होंगे, सबसे पहला benefit आ जाता है आपका speed, जब भी हम registers की बात करते हैं, हम कहते हैं limited number of registers हम use करते हैं, और वो limited number of registers हमे, increase speed provide करते हैं, तो जो पहला benefit है वो क्या है, speed का, दूसरे benefit के अब हम बात करें, तो वो क्या हो जाता है आपका, reduced instruction size, अब instruction size कैसे reduce हो जाता है, इसको देखते हैं, suppose हमारे पास memory है, one million words की, तो one memory words को represent, one million memory words को represent करने के लिए, हमें कितने bits के requirement होती है, 20 bits की, अब 20 bits को अगर हम address field में use करें, तो हमारे instruction का size क्या हो जाता है, पड़ा हो जाता है, तो हम यहां पर एक और option choose कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं, यह जब 20 bit address है, उसको किसी particular register में show कर दा जाते हैं, हमें बता है, registers limited होते हैं, जैसे example में हमने consider के थे, 16 registers के लिए, कितने bits के requirement की? 4 bits की, अगर मैं बात करूं, 32 registers तो 5 bits के requirement होगी, अगर हम बात करे 64 registers की, तो यहां पर 6 bits हो जाएगा, as compared to 20, 4 bits are less, 5 कर लेस, and 6 bits are also less, तो हम यह term कर सकते हैं, कि 20 bits ने हैं, उसको किसी register में show कर दाए, और register का address, फिर हम instruction के address field में specify करें, तो address field में होगा, क्या हम नहीं आपर 4 bit के requirement हुई, आपका जो इंस्रुक्शन का size है, यहां 5T S X की, तो आकका जो instruction का size है, वो reduce चापटा है, वो रिडियूस युदा है, वो बूस्यूस की ने तो ने आपरता है,